मिथिला मखान जो है वो मखाना मिथिला का ही रहेगा, वो इसमें कहीं किसी, मैं भी बिहार का हूँ, वो मैं घनघोर बिहारी हूँ, पर हर जगह की मुजफ्फरपुर की लीची मुजफ्फरपुर की लीची होती है, बिहार की लीची नहीं होती। तो कुछ करना है तो अच्छा काम करिए। नाम जीआई और मिथिला मखान को तो प्लीज़ मैं आप सबसे आग्रह करूंगा, आंदोलन करिए।
नमस्कार, मैं Vishnu Narayan the Bihar Mail के लिए। The Bihar mail की टीम इन दिनों पटना में है। पॉलिटिकल जो है किस्सा कहानी आपके पास पहुंच ही रहा होगा, रिपोर्ट्स पहुंच रहा होगा। इस बीच एक फिल्म आने वाली है मिथिला मखान, उसके कुछ पोस्टर्स भी दिखे सोशल मीडिया पर और उसके एक्टर हमारे साथ हैं और उस पर मुझे नहीं लगता कि बहुत बताने की ज़रूरत है उनके बारे में, मगर मिथिला मखान के बारे में पूछेंगे क्योंकि मिथिला मखान को लेकर के एक खास तरह की राजनीति भी हो रही है इस बीच कि मिथिला मखान का एक जीआई टैग का मसला है, वो आपने देखा है क्या इस बीच? उस आपकी फिल्म से उसका कोई लेना देना है?
सबसे पहले तो धन्यवाद कि आपने मुझे अपने इस बिहार मेल वाले चैनल पे बुलाया, और विष्णु जी जो आप काम कर रहे हैं वो बहुत सराहनीय है, ऐसे ही करते रहें। जहाँ तक बात मिथिला मखान और बिहार मखान की जीआई की है, तो मैं भी इस बारे में कुछ कहना चाहता था कि शिमला मिर्च हिमाचल प्रदेश का नहीं होता, शिमला का होता है। भागलपुरी सिल्क जो है वो बिहारी सिल्क नहीं होता, वो भागलपुरी सिल्क होता है। सरकार को अगर कुछ अच्छा करना है, अगर सरकार काम ही करना चाहती है तो भाई आप विकास के लिए काम करें। ये नाम जीआई टैग उसकी वजह से आप, और आज तक ऐसा आपने क्या भला किया? ये सिर्फ नाम बदलने से कि भाई मिथिला मखान की जगह, और मिथिला मखान जो है वो मखाना मिथिला का ही रहेगा, वो इसमें कहीं किसी, मैं भी बिहार का हूँ, वो मैं घनघोर बिहारी हूँ, पर हर जगह की मुजफ्फरपुर की लीची मुजफ्फरपुर की लीची होती है, बिहार की लीची नहीं होती। तो कुछ करना है तो अच्छा काम करिए। नाम जीआई और मिथिला मखान को तो प्लीज़ मैं आप सबसे आग्रह करूंगा, आंदोलन करिए। मिथिला मखान, मखाना जो है वो मिथिला का है और वहीं का होना चाहिए वो।
आपकी फिल्म जो हम देख रहे हैं उसको कुछ अलग तरीके से प्रमोशन का, मैं बहुत तो थोड़ी बहुत चीज़ें जो आप लोगों के, मुझे लगता है कि फिल्म के जो डायरेक्टर हैं उसको एक बेजोड़.in वो किस तरीके से रिलीज कर रहे हैं।
जी
जाहिर तौर पर एक कोविड के संक्रमण के बीच फिल्में उस तरीके से सिनेमा हॉल्स में रिलीज़ नहीं हो रही हैं।
जी जी।
वेब सीरीज़ बहुत सारी आ रही हैं, वेब सीरीज़ बहुत सारे लोग देख भी रहे हैं, तो आप लोग किस तरीके से उस फिल्म को लेकर के, क्योंकि क्या वो पहली बार रिलीज़ होने जा रही है, ये भी समझना है आपसे।
देखिए, ये फिल्म जब इसे राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था वो 2016 की बात थी। उसके बाद हमने बहुत कोशिश की कि हम किसी तरह से इसको सिनेमा हॉल्स में रिलीज़ करें, लेकिन बिहार की जो सिनेमा हॉल्स की दयनीय हालत है, अगर आप देखें तो आप शायद उंगलियों पे काउंट कर सकते हैं कि यहाँ पे कितने सिनेमा हॉल्स हैं।
जी।
मिथिलांचल अभी मैथिली फिल्म है, मिथिलांचल में सिनेमा हॉल्स हैं नहीं, बमुश्किल एक या दो कहीं होंगे तो होंगे पूरे मिथिलांचल में। तो आप जो अपना जो आपका वर्ग है वो दिल्ली होता है, जो मैथिली लोग वहाँ पे रहते हैं, बॉम्बे में रहते हैं, बैंगलोर में रहते हैं। पर शुरू में कोई भी मैथिली फिल्म का मार्केट नहीं है, तो किसी ने हमें अपने थिएटर दिए नहीं, हमें किसी ने। अभी लॉकडाउन हुआ तो लॉकडाउन में और हमने कोशिश की बहुत सारे OTTs पे भी जाने की। जैसे अगर साउथ की फिल्में आप देखेंगे तो अमेजोन पे है, नेटफ्लिक्स पे है, ओवर the top जिसको आप प्लेटफॉर्म कहते हैं, जैसे नेटफ्लिक्स है, अमेजोन है, जिस पे आप MX player है, जिस पे आप देखते हैं फ़ोन पे जो सारी चीज़ें देखते हैं, ZEE5 है।
OTTs क्या है?
तो सबने बोला कि भाई मैथिली लैंग्वेज की तो कोई इंडस्ट्री है नहीं, कुछ ऐसा है नहीं, तो हमारे पास कोई ऐसी पॉलिसी नहीं है। तो थक हार के हमने सोचा कि अब क्या किया जाए। तो मैं धन्यवाद देना चाहूँगा जो हमारे फिल्म के प्रोड्यूसर्स हैं, समीर कुमार, नीतू चंद्रा जी, नितिन चंद्रा, तो इन लोगों ने मिलकर सोचा कि हम अपना एक प्लेटफॉर्म बनाते हैं और उस प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि अब बहुत हो गया, इतने सालों से भाई राष्ट्रीय पुरस्कार जिस फिल्म को मिला है और वो डब्बे में बंद है, ये फिल्म आनी चाहिए बाहर। तो फिर नितिन सर का ये ब्रेन चाइल्ड था कि भाई हम एक इसको अपना OTT बना के इसको रिलीज़ करेंगे, और तभी that's how www.bijod.in जो है वो जिसका जन्म हुआ। अब इस पर फिल्म कैसे देखेंगे आप? तो अगर देखिए, अब जो रीजनल फिल्म, क्षेत्रीय भाषा की फिल्में होती हैं तो उसमें बहुत सारे लोग पैसा लगाने के लिए नहीं आते हैं। जो भोजपुरी फिल्में आपने देखी हैं तो अब कोई भी जो नाम दर्शक हैं वो किससे, उनको कितना गर्व होगा उन फिल्मों पे, वो उनका ज़मीर जानता है, मुझे नहीं होता। तो इसलिए मैंने एक फिल्म की थी देसवा, जो बहुत साल मेरे ख्याल से देखी है आपने?
हाँ, मैंने देखी है देसवा। हाँ,
अच्छा, आपने देखी है। तो अब मुद्दा यह है कि जी
देसवा का एक बहुत प्यारा सा गीत है, देसवा देसवा, वो मतलब ऑन लूप चलता था।
रहले सुन चिरई, हाँ रहले तू सुन चूर चिरई, तो हाँ मतलब आप ऐसे लोग हैं जिन्होंने उस फिल्म को बहुत सराहा।
हाँ,
तो हमारे पास ऑप्शन नहीं है, तो हमने अब ये प्लान किया कि भाई हम इसको रिलीज़ करेंगे और लोगों से हमने कुछ एक जो है अमाउंट है आपको वहाँ पे पे करना होगा, जैसे आप नेटफ्लिक्स पे करते हैं, अमेजोन पे, जो भी आप सब्सक्रिप्शन लेते हो जिस पे करते हैं, तो अमाउंट देके आप वो फिल्म भी देखिए और बाकी सारी चीज़ें भी देखिए। और मुझे नहीं लगता कि भाई अपनी क्षेत्रीय भाषाओं को बचाने के लिए लोग अपनी जेब से अगर वो चार सिंघाड़ा खा सकते हैं कहीं पे जाके 100 रुपये का, तो अगर अपनी फिल्मों को बचाने के लिए इतना तो कर ही सकते हैं शायद।
उसमें फिर से ये समझना चाहेंगे कि मिथिला मखान की स्टोरी क्या है?
जी, स्टोरी वही है जो आप काम कर रहे हैं। आप एक अच्छी खासी नौकरी छोड़ के अपनी, और सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन आपके अंदर वो कहीं एक जज्बा था कि मुझे वापस जाके अपनी जगह के लिए एक अच्छी रिपोर्टिंग करनी है, जो सच्चाई है वो दिखाना है, वास्तविकता दिखानी है। जिस तरह आप कर्मठ इंसान है, वैसे ही फिल्म का जो मुख्य किरदार है वो भी कर्मठ इंसान है। वो इंसान जो है वो वो टोरंटो में रहता है, लेकिन जब वो अपने गांव आता है किसी पूजा की वजह से या किसी एक वजह से, तो उसके बाद जो है वो उसके अंदर क्या हृदय परिवर्तन होता है, और जब वो वापस आके उस गांव में कुछ करना चाहता है तो उसके सामने क्या दिक्कतें होती हैं, तो इसी तरह की कहानी है।
अच्छा, माइग्रेशन का मसला जाहिर तौर पर जैसे आप बता रहे हैं कि लौटे, इस बीच कोविड के संक्रमण के बीच मतलब आप बहुत सारे एक्टर्स बहुत सारी पॉलिटिक्स बात करने से परहेज करते हैं। हम आपको अलग अलग मसलों पे भी देखते हैं बिहार में जिस और पटना में खास तौर से जिस तरीके से बाढ़ आए, उसके बाद भी आप जो है सड़कों पर थे, तो सड़कों पर होने के अपने खामियाजे भी हैं, तो वो खामियाजा भी समझते हुए फिर भी आप सड़कों पर क्यों आते हैं?
जी हाँ, है। भाई इसलिए आते हैं कि कोई हंगामा खड़ा करना हमारा मकसद नहीं। हमारी उम्मीद है कि सूरत बदलनी चाहिए। हो आग तेरे सीने में या मेरे सीने में, आग जलनी चाहिए। तो आग जलाने के लिए अगर मेरी बात 5 लोग सुन लेते हैं तो कोई दिक्कत नहीं। मैं भी गालियाँ भी सुनता हूँ, मैं गालियाँ भी सुनता हूँ इस बात को लेकर।
हम्म
बहुत सारे ऐसे हैं जो मेरे पास भी आते हैं। अब मैं उतना कोई बहुत मेरे मिलियन फॉलोअर्स नहीं है, लेकिन जितने भी लोग हैं उसमें 10 लोग ऐसे भी गालियाँ देंगे कि अबे यार क्या काम करने आ रहे हो तुम इधर, जो भी है। पर ये मेरे मन की बात है, ये मेरे शहर की बात है, और ये मेरे मुद्दे जो है वो मेरे दिल के बहुत करीब हैं। मैं शिक्षा अभियान पे आता हूँ, मैं शिक्षा अभियान पे एक पद यात्रा करता हूँ, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है यहाँ के लोगों के लिए समझना कि आपके लिए क्या हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म
ये बात अगर आप नहीं समझेंगे फिर से चुनाव आने वाले हैं।
हम्म
चुनाव में अगर आज भी यहाँ की जनता अगर ये सोचती है कि भाई जात के नाम पे अगर वोट करेंगे, तो आप सोचिए कि आपका शहर है, पटना शहर को सबसे गंदा शहर करार दिया गया।
हम्म हम्म जी।
ये अगर कहीं बाहर हुआ होता
मगर भी अगर यहाँ से आप रिपोर्ट करते रह जाइए या आप कहते रह जाइए तो इसका कहीं नोटिस नहीं लेता है।
जी,
जब बाहर से ये चीज़ रिपोर्ट होती है या बाहर की कोई सर्वे एजेंसी करती है, तब फिर यहाँ के लोगों को लगता है कि हाँ अच्छा, मतलब
नहीं बाहर की बात भी छोड़िए, आपके माथे पे, मेरे माथे पे, मैं बिहार का हूं, मैं पटना में रहता हूं, मेरे माथे पे लगा दिया गया कि तुम्हारा शहर सबसे गंदा शहर है।
हम्म हम्म हम्म
यहाँ के लोगों ने क्या किया? यहाँ के लोग एक बार भी बाहर गए? यहाँ के लोग अगर कहते कि भाई हम जाएंगे और बात करेंगे, हम सड़कों पर निकलेंगे, लेकिन लोगों को लगा हाँ ठीक है गंदा है तो है।
हम्म हम्म
आप एक बताइए, कहीं एक आवाज़ उठी हो किसी की भी उस खासकर वो न्यूज़ आने के बाद कि सबसे गंदा शहर आपका पटना है?
हम्म हम्म हम्म
मुझे नहीं लगता कहीं भी मैंने देखा सोशल साइट्स पे या कहीं भी किसी तरह की आवाज़ उठी हो।
हम्म
तो उस ज़मीर को जगाना पड़ेगा। और मुझे लगता है कि अगर मैं कह सकता हूँ, मैं बहुत सारी बातें नहीं भी करता हूँ, हर मुद्दे पे नहीं आता हूँ मैं, लेकिन जो मुद्दे मेरे करीब हैं मैं उस पर बोलता हूँ।
हम्म हम्म।
लोगों को अच्छा लगता है तो बहुत अच्छा, पर मेरे मन को अच्छा लगना चाहिए और लोगों को शायद यही बात मुझ में अच्छी लगती है।
आपको जो मेरी थोड़ी बहुत आपको लेकर के रिसर्च है, या मैंने हालांकि आपने रामदेव का भी किरदार किया है, है ना, तो वो और उसके बाद से संभवतः आपको जो सोशल मीडिया पर जो थोड़े समय से मैं फॉलो कर रहा हूँ इंस्टाग्राम पर, तो आप एक तरीके से रामदेव के किरदार के लिए भी आपने बहुत मेहनत की, वो उसको कैसा रिस्पॉन्स मिला?
जी हाँ, क्या जी बिल्कुल। उसको रिस्पॉन्स वही है कि चैनल बंद हो गया। 3 महीने के बाद जब ये लॉन्च हुआ था तो मुझे याद है कि 12 फरवरी 2018 को मैं हिंदुस्तान के हर कोने में चिपका हुआ था स्वामी रामदेव जैसा बन के।
हम्म हम्म हम्म
पर वो 3 महीने के बाद वो चैनल बंद हो गया, क्योंकि अब चैनल क्यों नहीं चला है हमारे किसी भी एक्टर के दिमाग से परे की बात है। तो ये दुर्भाग्य कहेंगे, लेकिन वो अगर किसी और चैनल पे आता तो शायद कुछ और आज और कहानी होती। लेकिन मुझे वो काम करके बहुत मज़ा आया, और मैं मज़ा इसलिए कहूँगा क्योंकि एक तो स्वामी रामदेव से मिल पाया, उनसे मिलने के बाद मेरे अंदर भी कुछ परिवर्तन हुए, अपनी अपनी स्वदेशी जो बातें करते हैं वो मैं उससे बहुत प्रभावित हुआ, और जो उनका योग है जो मैंने सीखा उसको मैं आज तक और आजन्म जो है वो मतलब जीवन भर ताउम्र मैं इसको पकड़ के रखूँगा। ये मैंने सीखा उससे।
योग के साथ साथ स्वामी रामदेव अब एक्सट्रीमली पॉलिटिकल पर्सनालिटी हैं, उस पक्ष से भी आप साबका रखते हैं?
हाँ हाँ। नहीं, मैं क्योंकि मैं उनसे मिला था एक योग गुरु के नाते, मैं उनसे मिला था एक अभिनेता के नाते जो एक काम करने जा रहा है किसी के जीवन के ऊपर, उसको उसका जीवन चरित्र निभाने का मौका मिला है। तो मुझे उनसे जानना था, उनके हाव भाव देखना था, पर बाकी जो वो कर रहे हैं स्वदेशी, मुझे उनकी बातें अच्छी लगती हैं, और बाकी जो कर रहे हैं उससे मैं बहुत न्यूट्रल रहता हूँ, मतलब मैं समभाव रहता हूँ, मेरी कोई प्रतिक्रिया नहीं है उसके ऊपर। वो उनकी अपनी टेक है। लोग ये कहते हैं कि भाई स्वामी रामदेव अब बिजनेसमैन हो गए हैं, उसमें मेरी अपनी टेक है कि क्या दिक्कत है, गलत क्या है इसमें। अगर आप यहाँ का पैसा यहीं पे डाल रहे हैं और उनमें उनका अपना एक कहीं भी कुछ नहीं है, जो भी है वो चैरिटी का है, ट्रस्ट का है, और वो लेके ऊपर नहीं जाएंगे, यहीं दे के जाएंगे। तो अगर यहाँ का एक इंसान यहीं के लिए पैसा कमा रहा है, यहीं से पैसा कमा रहा है, यहीं वापस दे रहा है, तो कोई मुझे इसमें बुराई लगती नहीं है।
Sushant Singh Rajput पर बात नहीं करेंगे बिहार के भीतर तो ऐसा लगता है कुछ छूट जाएगा, और आपने भी जाहिर तौर पर उनके साथ फिल्म की थी।
जी जी जी
इस बीच जिस तरीके से उनको लेकर के या रिया चक्रवर्ती को लेकर के रिपोर्ट्स होती हैं, ना चाहते हुए भी हम टीवी चैनल्स कभी खोलते हैं तो वही आ रहा होता है, सोशल मीडिया पे स्क्रॉल कर रहे होते हैं तब भी वो आता है। आपने उनके साथ किरदार किया है ना, फिल्में की, उनके साथ काम करना कैसा था?
जी।
और अब जो रिपोर्ट्स आप होते हुए खासतौर से उनकी मौत के बाद जिस तरीके से देखते होंगे तो वो उसको देख के कैसा लगता है?
मेरा बहुत सुखद अनुभव था उनके साथ। मैं ये कह सकता हूँ कि भले हम लोग 3 बजे सुबह वाले दोस्त नहीं थे, लेकिन जितना भी मेरा अनुभव, खासकर जब हम शूट कर रहे थे, तो वाकई में एक बॉन्डिंग बहुत अच्छी हो गई थी, क्योंकि भैया जैसे अपने बिहार में उदाहरण है भैया, और हम लोग के कुछ कॉमन कनेक्शंस भी थे। और मेरी उनसे बातचीत पिछले साल तक होती रही है। उसके बाद नंबर्स शायद बदले होंगे, तो मैंने मैसेज किया भी तो मुझे उत्तर नहीं मिला। उनसे जितने भी टाइम मैं उनके साथ बिता पाया तो मुझे कहीं से भी जिस तरह की बातें कही जा रही हैं मुझे नहीं लगता था, और जो बातें अब कही जा रही हैं मैं उससे इत्तेफाक नहीं रखता हूँ, क्योंकि लोग इसमें एक चीज़ भूल रहे हैं कि इतनी ज़्यादा बातें कही जा रही हैं कि जो इंसान ने जो छोड़ के गया है, जो काम करके गया है, जिस तरह से मनोरंजन किया है पूरे हिंदुस्तान का, लोग वो भूल जा रहे हैं। लोग सिर्फ ये याद कर रहे हैं कि जो बातें उनके सामने परोसी जा रही हैं या फिर जिस तरह के तथ्य निकल के सामने आ रहे हैं। पर मैं सबसे उम्मीद यही करूंगा और प्रार्थना करूंगा कि उस सुशांत को याद करें कि सुशांत ने दिन रात एक करके धोनी ऐसी फिल्म की थी और आपको कितना कुछ दिया था अपने काम के माध्यम से, छिछोरे ऐसी फिल्म की थी।
तो उसको याद रखिए, क्योंकि अगर यही चलता रहेगा तो आप सब भूल जाएंगे उस इंसान को, सिर्फ ये नाम याद रहेगा और अच्छे से नहीं याद रहेगा।
जैसे सुशांत की मौत के बाद जिस तरीके से एक बिहारी अस्मिता को लेकर के, मुझे नहीं लगता कि सुशांत जब तक जीवित थे तो वो इस बिहारी अस्मिता जैसे आप कैरी कर रहे हैं कि मैं पटना का हूँ और पटना मेरे माथे पे लिखा है और मैं इसको लेकर के कई बार शर्मिंदा भी महसूस करता हूँ।
जी।
सुशांत इस चीज़ को लेकर के बहुत ज़्यादा जो है वो इसको लेकर के बहुत पर्सनल थे कि वो बिहारी हैं या बिहारी टैग को लेकर के हमें भी नहीं दिखाई पड़ता था, कम से कम बिहार को लेकर के उनका अगर किसी तरीके का ऐसा लगाव हो, वो बहुत सारी चीज़ें और भी करते थे उसके अलावा। तो उसमें एक बिहारी होने के नाते और अब मुंबई में स्ट्रगल करने के नाते जो बहुत सारी चीज़ें यहाँ से कही गई कि बिहारी होने के नाते उनके साथ ऐसा किया गया, तो क्या आप भी इस तरीके की चीज़ें कभी महसूस करते हैं मुंबई में काम करते हुए, इंडस्ट्री में काम करते हुए वहाँ?
नहीं, मेरा इसमें अपना एक आध्यात्मिक टेक है। मतलब मेरे पिताजी कहा करते थे कि भाई समय से पहले और भाग्य से ज़्यादा किसी को मिलता नहीं है, आप अपनी मेहनत करती रहिए, वो कर्मण्येवाधिकारस्ते।
हम्म
तो जो मेरे हिस्से आया वो मेरी अपनी किस्मत है। मेरे साथ भी शायद ऐसा हुआ होगा, नेपोटिज्म जो आप कह रहे हैं, पर मुझे वो पता नहीं चला।
हम्म हम्म हम्म
किसी ने मेरे ऊपर उंगली नहीं उठाई इसलिए क्योंकि तुम बिहारी हो, किसी ने नहीं कहा।
हम्म हम्म
दिल्ली में होता था, दिल्ली में जब मैं हिंदू कॉलेज में पढ़ता था मैं, तो वहाँ पे इस तरह का था कि अबे तू बिहारी है, ऐसा कुछ एक हीन भावना थोड़ी सी।
हम्म।
पर बॉम्बे ऐसे शहर में मुझे आज तक इसका सामना नहीं करना पड़ा कि बिहारी है तो मुझे काम नहीं मिलेगा।
हिंदू कॉलेज में आप कब से कब थे? वहाँ भी दिल्ली विश्वविद्यालय में तो जाहिर तौर पर राजनीति होती रही होगी, है ना?
मैं हाँ, मैं बिल्कुल डूसू इलेक्शन में, यस, हमारे वहाँ प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे।
तो हिंदू कॉलेज और डूसू में तो
एकमात्र ऐसा कॉलेज था जहाँ पे पार्लियामेंट था।
हाँ हाँ।
तो हिंदू कॉलेज तो मतलब, और मैं ये भी समझता हूँ कि आज जो भी मैं जहाँ तक भी पहुँचा हूँ, मेरी माताजी, पिताजी और परिवार के अलावा हिंदू कॉलेज का बहुत बड़ा योगदान है।
हम्म हम्म
क्योंकि जब मैं यहाँ से बहुत सालों पहले जब मैं गया था दिल्ली, तो कुएं के एक मेंढक को आपने लाके एक नदी के पास या समंदर के पास आपने छोड़ दिया, तो मेरे लिए वो दुनिया बहुत अलग थी।
हम्म हम्म
उसके बाद फिर अपने ऊपर काम किया। स श का मुझे अंतर पता नहीं था। अब एक एक्टर के लिए बहुत कठिन बात होती है कि आपको इसका अंतर पता नहीं हो।
हम्म जी।
तो अपने ऊपर काम किया और फिर काम करते करते अब जो भी हूँ आपके सामने हूँ।
थिएटर किया वहाँ?
हाँ, बॉम्बे में किया मैंने। दिल्ली में नहीं, नहीं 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 नहीं, दिल्ली में मैं
अच्छा, मतलब दिल्ली का जो थिएटर का सर्कल है, एनएसडी के इर्द गिर्द लोग दिल्ली विश्वविद्यालय वाले पढ़ते पढ़ते मंडी हाउस चले आते हैं।
नहीं, दिल्ली में अब हम बिहारी घनघोर, तो एक बार तो यूपीएससी देंगे, क्योंकि हमारे पिता भी ब्यूरोक्रेट थे, वो शिक्षा विभाग से रिटायर हुए थे, तो हम भी बहुत तैयारी की।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म
और अपने फर्स्ट ईयर में तो हमने कुछ मित्रों ने हमारे kranti prakash jha भापू से लगा रखा था, भारतीय पुलिस सेवा, मतलब इतना जुनून था उस काम को करने का।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन वही होता है कि आप कई बार शायद दिया ना, नहीं हुआ, हाँ, नहीं हुआ, एकदम नहीं हुआ, प्री भी नहीं हुआ था, प्री भी नहीं हुआ था, नहीं हुआ उसमें।
कभी दिया? अच्छा, मतलब प्री भी नहीं हुआ। अच्छा। हम्म।
और कुछ हाँ, लेकिन 2 नंबर से ही रह गया था। ऐसा नहीं था कि बहुत मेहनत करता तो मुझे लगता है कि जिस तरह से मेहनत मैं करता था मैं शायद निकाल सकता था, लेकिन नहीं, मलाल नहीं है, क्योंकि मैं उन पता नहीं, इंसान को वहीं पहुंचना होता है।
इस बात का मलाल है?
अगर मैं आज यहाँ पे हूँ तो मुझे यहीं पे होना था और कहीं नहीं होना था। और मलाल मैं चीज़ों का रखता नहीं। मलाल हाँ, मैं एक बात का ज़रूर रखता हूँ कि अगर कभी मैं गुस्से का जो है ना, कई बार, इसीलिए मैं बहुत साल पहले, मलाल तो कुछ नहीं रहता, बहुत साल पहले मुझे शायद क्रोध से मैं भी, एक एंगर एक ऐसी चीज़ है जो आप उससे पीड़ित हो जाते हैं, तो जो बातें कही जाती थी क्रोध में आके, आवेश में आके, तो वो बहुत साल पहले की बात है। लेकिन अब मलाल किसी भी चीज़ का नहीं है। हमारी माता जी को था, हमारे पिताजी को था, लेकिन पिताजी तो रामदेव से बहुत पहले ही फिर वो उनका देहावसान हो गया और अब जहाँ से भी देख रहे होंगे।
अच्छा।
मुझे बड़ी इच्छा थी कि हमारे पिताजी ये सारी चीज़ होते हुए देखते, लेकिन माँ देख रही हैं। तो रामदेव का जो लॉन्च था वो मॉडल टाउन दिल्ली में एक बहुत बड़ा स्टेडियम है, कोई उसका नाम भूल रहा हूँ मैं, तो वहाँ पे जिस दिन लॉन्च था 11 फरवरी की शाम थी वो, और 30,000 लोग थे वहाँ पे। मैं रामदेव के गेटअप में था। वहाँ पे सारे जितने केंद्रीय मंत्री हैं उससे लेके रजत शर्मा जी से लेके हर इंसान वहाँ पे था, सिर्फ मोदी जी नहीं थे। और हमारी माता जी भी थी, वो उनको ले गए थे। तो रामदेव, स्वामी रामदेव से बहुत अच्छी अच्छी फोटोएं जो भी अपनी जैसे भी, और उन्होंने बहुत अच्छे से माता जी की बहुत स्वागत सत्कार किया। और जब माँ ने देखा कि लोग जानते हैं कि मैं रामदेव नहीं हूँ, फिर भी मेरे पैर वैर आके छू रहे हैं because of जो भी मैं कैरेक्टर कैरी कर रहा हूँ। और आइए, जो भी ब्यूरोक्रेट्स होते हैं वो, अरे क्रांति जी इधर आइए, अरे उधर आइए, जो भी ब्लैक हैट कमांडो इस सब के बीच में। तो उस दिन माँ ने ऐसा बोला कि बउआ आइ हमरा अब तू नहीं केलही UPSC, कोनो बात नहीं छै, लेकिन आइ तोरा देख के हमरा लगे हाँ ठीक छै, आब हमर बच्चा सेट भऽ गेलै। तो माता जी को मलाल नहीं था उसके बाद से।
अच्छा, जैसे चूंकि लॉकडाउन के बाद जिस तरीके से फिल्में भी रिलीज हो रही हैं या वेब सीरीज भी रिलीज हो रही हैं, अभी इस बीच एक बंदिश बैंडिट आई, बंदिश बैंडिट ही संभवतः नाम है उसका, और तो वो हमने देखी।
जी जी।
एक आपकी रक्तांचल आई, मैंने उसको हालांकि देखा नहीं है, सरसरी तौर पर जो थोड़ा बहुत देखा है, उसमें जो है वो एक तरीके से पूर्वांचल का और पूर्वांचल का इलाका, और उसमें भी जिस तरीके से बाहुबलियों का एक पूरा साम्राज्य रहा है। अभी आपने ब्रजेश सिंह का किरदार अदा किया है मुक्त और उनकी, अच्छा,
नहीं, ये मैं कह नहीं सकता किसका किया है, कैमरे पे मैं कहना मेरे लिए, लेकिन हाँ, दो बाहुबलियों की कहानी है, उनके बीच की दुश्मनी की कहानी है, और आप सबकी दुआ से और जो जनता है उनके प्यार से ये जो रक्तांचल है वो 100 मिलियन प्लस अभी उसका व्यूज़ हो चुका
तो क्या ये जो बनारस में जो मेरा अपना ऑब्जर्वेशन है कि जो बनारस की ये कहानी बाहुबलियों वाली, ये जमशेदपुर भी जाती है, आप लोगों की कहानी भी जमशेदपुर तक गई है क्या?
है। जी, अभी सीज़न 2 अभी आने वाला है, तो जानने के लिए देखें सीज़न 2।
अच्छा, उसमें आप लोग जमशेदपुर जा रहे हैं?
अच्छा, क्योंकि जो इस मेरी अपनी जान, हाँ अच्छा,
फरवरी में जमशेदपुर भी गए हैं और वो बॉम्बे भी गए हैं। एक टाइम के बाद ऐसा भी हुआ है, जो मैंने भी रिसर्च, जो मुझे जहाँ जहाँ से जो भी मालूम चला, तो शायद वो कहानी वहाँ भी जाती है।
क्योंकि संभवतः एक गीत है, अगर मैं सही हूँ तो, भरत शर्मा व्यास का, कि साहेब बीरेंद्र के यारी देखनी, टाटा में रंगदारी देखनी।
तो राइटर भी, हाँ
मतलब वो टाटा का जिस जब दौर था जमशेदपुर का, और ये ब्रजेश या मुख्तार या सूरज भान, ये जो तमाम आज नाम लिए जाते हैं, ये कभी, चूंकि बड़ा साम्राज्य फिर वही था, पटना तो उस तरीके से था नहीं।
हाँ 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 हाँ, उस तरफ ही था, पटना से बाहर ही था।
हाँ।
लेकिन मुझे नहीं पता, अब जो हमारे चैनल जो है हमारा, जो राइटर तय करेंगे, काम हमें उस पर ही करना होगा।
हम्म हम्म
लेकिन ये कहानी जहाँ भी जाती है, एक तो फिक्शनल कहानी है, लेकिन शायद सच्ची घटनाओं से प्रेरित है, तो हम ये भी नहीं कह सकते भाई किस पे आधारित है किस पे नहीं है।
हम्म हम्म।
तो फिक्शन भी होगा उसके अंदर, तो कहानी कहाँ लेके जाएंगे वो उनको ही पता होगा, मेरे लिए बताना बड़ा कठिन है
तो मतलब इस तरीके की शूटिंग करते हुए कहीं इस तरीके की आपको एक पर्सनल एक्सपीरियंस किया, कुछ कहीं कोई दिक्कत परेशानी हुई हो उन किरदारों की ओर से?
जी। नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं। इनफैक्ट बनारस में बड़ा, एक तो बहुत अद्भुत जगह है, मतलब ऐसा लगता है कि आप वहाँ से, मैं कुछ 2-2.5 महीने था वहाँ पे, तो शहर को घूमने के लिए अगर जाना हो तो शायद आप तो शहर समझ नहीं पाएंगे, आप तो खैर जानते ही होंगे।
हम्म हम्म नहीं, बिल्कुल।
शहर को जीना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
तो पहली बार मुझे अवसर मिला कि मैं भोलेनाथ की नगरी को मैं जी सकूं।
बात चूंकि अंत की ओर बढ़ रही है, इसमें हम एक चीज़ और समझना चाहते हैं आपसे कि जब भी बिहार के फिल्म इंडस्ट्री की बातचीत होती है, जैसे जाहिर तौर पर आप देसवा की थी तो वो मिथिला पर उतनी सेंट्रिक नहीं थी, या उसकी भाषा भी मिथिला पर सेंट्रिक नहीं थी या मैथिल पर सेंट्रिक नहीं थी।
जी।
अभी जो मिथिला मखान है संभवतः वो मैथिल पर ही सेंट्रिक है, है ना।
मैथिल।
तो मगर जब भी यहाँ से बातचीत होती है, अभी इस दौरान भी जैसे आप Sushant Singh Rajput वाले मामले के बाद भी जिस तरीके से गाने बने, खासतौर से रिया पर रिएक्ट करते हुए, उसमें बहुत गाली गलौज का इस्तेमाल हुआ, या भोजपुरी इंडस्ट्री इन जनरल जो भी उसमें गीत बनते हैं, तो इसको लेकर के जो बाहर एक मैसेज जाता है जब भी, तो ऐसा लगता है कि बिहार से जो कुछ है वो भोजपुरी है और भोजपुरी जो है, जो कुछ है वो अश्लील है। तो इसको लेकर के आप लोगों को नहीं कुछ लगता है कि कुछ किया जाना चाहिए, या हो भी रहा है क्या कुछ उस पर?
हम लोग तो पिछले 10 सालों से हम लोग कर रहे हैं।
हम्म
हम लोगों ने फिल्म नितिन नीतू जी ने और सबने मिलके हम लोगों ने फिल्म बनाई देसवा, भोजपुरी में फिल्म थी।
हम्म हम्म जी।
हमने इसलिए बनाई क्योंकि हम चाहते थे कि भोजपुरी जो शक्ल है भोजपुरी की, और ये इमेज आप माने या ना माने तो बिहार और यूपी के लोगों की इमेज जैसी जाती है बाहर, भले हम लोग कितने भी बड़े IAS IPS हों, डॉक्टर्स हों, इंजीनियर्स हों, और इस देश को आगे बढ़ाने में बहुत योगदान कर रहे हों, पर फिर भी हमारी थोड़ी अक्खड़ सी इमेज जाती है।
हम्म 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 जी।
क्यों जाती है वो? क्योंकि अब तो खैर पोस्टर्स उतने नहीं लगते, अब तो पोस्टर्स फ़ोन पे आ गए हैं आपके।
जी।
अगर आप जुहू बीच जाते तो जुहू बीच में सब लोगों को लगता है कि एक भोजपुरी पोस्टर में जो एक हीरो चिल्ला रहा है ऐसे करके, उसके यहाँ से खून निकल रहा है।
हम्म हम्म हम्म
एक महिला जो है, सुंदर सी महिला, वो आपको एक तरह से देखा जाए तो कम कपड़ों में आपको उनके पोस्टर पे चिपका दिया गया है और पीछे 10 गन लेके लोग खड़े हैं।
हम्म हम्म हम्म
अब ये इमेज, पंजाबी लोगों की इमेज क्यों इतनी अच्छी है? क्योंकि पंजाबी गाने जो हैं वो नेशनल गाने हैं।
हम्म
भाई आज जो है वो बिहार की सबसे बड़ी त्रासदी है कि आज यहाँ के विवाहों में हमारे अपने लोकगीत नहीं बजते, हमारे यहाँ पंजाबी गीत बजते हैं, लेकिन पंजाबी शादियों में बिहार के लोकगीत नहीं बजते।
हम्म हम्म
तो क्या ये ज़रूरी है कि हम ही हमेशा वहाँ से लेके आते हैं ना, अपना सब कुछ भूलते रहें? और तभी बिहार की ऐसी परिस्थिति है कि जहाँ पे लोग, देसवा में एक डायलॉग आपको याद होगा कि ऐजा से लोग चल जाला लेकिन पीछे मुड़ के कोनो देखे वाला नहीं खे, सब चले जाते हैं।
हम्म हम्म जी।
मेरे पास एक अवसर आया, आपके पास आया, मैं आपकी बड़ी मतलब बहुत प्रशंसा करना चाहता हूँ आपकी, क्योंकि छोड़ छाड़ के आना यहाँ बहुत मुश्किल है और वो भी अपने जज्बे से, कोई आपको सपोर्ट नहीं करेगा।
हम्म हम्म
पर मुद्दा यह है कि यार अपनी चीज़ों को छोड़ना कैसा। 10 साल से कोशिश कर रहे हैं हम लोग <coughs> सॉरी, मैथिली फिल्म भी इसीलिए लेके आ रहे हैं, बहुत सारा टाइम लगा, लेकिन हम चाहते हैं कि यहाँ पे करें, ये प्लेटफॉर्म भी इसीलिए है। पर अब हम लोग कलाकारों के पास कला होती है उतना।
जैसे बहुत बार बात सुनी जाती है कि एक भोजपुरी के लिहाज से या बिहार के लिहाज से, जाहिर तौर पर अब यहाँ से जो लोग कभी भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में स्ट्रगलर थे, चाहे वो गीत गाते थे फिर फिल्में करने लगे, अब वो सांसद हैं अलग अलग जगहों पर, चाहे रवि किशन का नाम ले लें या मनोज तिवारी।
जी।
कई बार हम लोग सुनते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं कि पटना के भीतर बन रहा है कि जो है जैसा बॉलीवुड है उस तरीके से पटना के भीतर कुछ होगा, बॉलीवुड या समथिंग। तो उसको लेकर के कभी आप लोगों के बीच में बात होती है, उसमें कुछ दिखता है आप लोगों को?
भाई हम लोगों के बीच बहुत बात हुई है, बिहार सरकार के लोग वहाँ भी गए हैं पिछले 3-4 साल पहले, मीटिंगें हुई हैं, सरकार के नहीं जनता के पैसे बर्बाद हुए हैं, क्योंकि कोई सरकार के अगर प्रतिनिधित्व वहाँ जाता है, वहाँ पे अगर प्रतिनिधि मंडल जाता है तो जनता के पैसे से जाता है।
हम्म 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 बिल्कुल।
जनता के पैसे बर्बाद हुए हैं, 5 स्टार में बर्बाद हुए हैं, जितने सारे वहाँ पे बॉलीवुड के, हिंदी इंडस्ट्री के, बॉलीवुड तो मैं नहीं मानता, तो हिंदी फिल्म जगत के जितने बड़े नामचीन डायरेक्टर्स एक्टर्स हैं सबको बुलाया गया वहाँ पे।
हम्म जी।
उसके बाद कुछ नहीं हुआ, पैसे बर्बाद करके आगे दिखाने के लिए क्या हो रहा है।
हम्म हम्म
उसके बाद हुआ क्या? आज तक आपने ज़मीन ले ली है, आपने अभी तक ये रोजगार का इतना बड़ा साधन है, यूपी के लोगों को कैसे इतना वहाँ पे शूटिंग फ्रेंडली है, लोगों को वहाँ पे एक आदत है और उससे सरकार इतने पैसे बनाती है।
जी। हम्म हम्म हम्म
सरकार को नहीं दिखता कि इससे इतने पैसे बन सकते हैं। <clears throat> दूसरी चीज़ परसेप्शन की बात आप कर रहे थे,
जी।
अब एक गाना है मान लीजिए, और ऐसा नहीं कि फूहड़ गाने कहीं नहीं होते हैं, लेकिन तहार लहंगा उठा दे रिमोट से, इस तरह के गाने अगर आप गाते हैं, अगर मैं ही अपने घर में गाऊं तो मेरी बच्ची पे क्या असर पड़ेगा, मेरी नतनी पे क्या असर पड़ेगा उसका। प्रियंका चोपड़ा जब वो उन्होंने अपनी प्रोडक्शन हाउस खोली, मैं परसेप्शन की बात कर रहा हूँ, वो उनका अपना टेक था, उन्होंने कैसे फिल्म बनाई। उन्होंने मराठी में फिल्म बनाई वेंटिलेटर, जिसको National Award मिला शायद।
अच्छा।
बहुत सारी फिल्में ऐसी बनाई उन्होंने। जब उन्होंने भोजपुरी में फिल्म बनाई तो उसमें एक गाना था कि अपन बलेरो के चाबी से खोल दा हमर नाभि।
अच्छा।
अब ये बताइए कि परसेप्शन कैसे बनाई है भाई। वो चाहती है तो भोजपुरी में, ऐसा नहीं कि हमारे यहाँ कहानियां नहीं है, कोई बनाए भिखारी ठाकुर पे, कोई बनाए महेंद्र मिश्र पे, कोई बनाए वीर कुंवर सिंह पे, बाबा नागार्जुन पे कोई बनाए।
बिल्कुल।
लेकिन दिक्कत यह है कि हम बिहारियों को अपनी ही चीज़ों में गर्व नहीं है। ये बात मैं बिल्कुल ऐसा नहीं कि मैं बाद में नहीं कहता हूँ, हमेशा कहता हूँ, और अगर मैं इसमें कहीं पीछे रह जाता हूँ तो मुझे शर्म आनी चाहिए। हम बिहारियों को अपनी चीज़ों में गर्व नहीं है। हम बाहर की चीज़ें, हमको कोई दिक्कत नहीं है, बाहर की सब चीज़ें करिए, पर अपना लिट्टी चोखा भी मत भूलिए यार। और अगर आपके शहर को गंदा कहा जाता है कहीं से भी, तो आप ये देखिए ना कि आज भी इलेक्शन आने वाला है, आज भी अगर आप वहीं रहेंगे तो फिर गंदा ही गंदा होता रहेगा।
बिहार की बातचीत आती है तो जैसे आपने लिट्टी चोखा का जिक्र कर दिया, हम आपको छठ के वीडियोस में हमेशा देखते रहे हैं और सबने इवन कि मैं आपसे एक बात साझा करूँ, संभवतः आपका पहला वीडियो था जब मैं आज तक के भीतर नौकरी करता था और मैंने आपका वो वीडियो देखा और शारदा सिन्हा की आवाज़ में, और मेरे पास मतलब अब था कि अब जाना है, ठीक है, टिकट नहीं था और मैं जनरल में चढ़ करके वहाँ से चला आया था कि ठीक है अब चलते हैं छठ में करके।
जी हाँ हाँ जी जी अरे क्या बात।
तो वो फिर से अब कैसे प्लान कर रहे हैं, फिर से कुछ बातचीत चल रही है? अब तो छठ तो धीरे धीरे आने वाला है,
हाँ हाँ, हर साल हम लोग छठ के गाने लेके आते हैं और इस बार फिर से हम लोग स्पॉन्सर ढूंढ रहे हैं।
छठ के एक्टर्स मतलब आप ही रहेंगे, कुछ और कैरेक्टर्स उसमें आ रहे हैं, मतलब जैसे 1 साल 2 साल 3 साल तो उसमें नई जनरेशन भी आने लगी है अब तो।
एक्ट अब वो डिपेंड करता है कि नहीं, जैसे लास्ट ईयर हमने, हाँ हाँ, तो 2-3 साल, हाँ करेक्ट, पहले साल में हम और हमारी पत्नी जो रील वाली हैं वो थी, अगले साल उसके हमने फिर परिवार बढ़ाया, उसके बाद हमने अगले साल बच्चों के साथ शूट किया लास्ट ईयर।
जी।
इस साल प्लान है कि कुछ नया सा करें, लॉकडाउन को लेके करें, प्रवासियों को लेके करें। तो अब स्पॉन्सर्स ढूंढ रहे हैं, अगर कोई स्पॉन्सर्स मिलता है तो ज़रूर बनाएंगे।
जैसे प्रवासियों का मसला जाए तो जाते जाते पूछ लें कि आप कह भी रहे हैं कि चीज़ें बहुत बदलने नहीं जा रही हैं, प्रवासी मजदूर लौटे थे और प्रवासी कहना ही अपने आप में एक उनके साथ जो है भद्दा मजाक है कि जाहिर तौर पर वो अपने घर लौटे थे, अब वो फिर से उन्हें यहाँ रोजगार नहीं मिला तो फिर से वो वापस लौटने लगे हैं अलग अलग जगहों पर।
चलिए,
ये सब देख सुन करके कैसा लगता है?
यकीन मानिए अच्छा तो नहीं लगता है। जब मेरे शहर को सबसे गंदा कहा जाता है, अच्छा नहीं लगता है। जब यहाँ का मजदूर जाके देश बनाता है लेकिन अपना राज्य नहीं बना पाता, अच्छा नहीं लगता है। जब हमें ऐसे देखा जाता है कि भले हम कितने भी IAS IPS हों, लेकिन बिहारी अक्खड़ होते हैं और उनकी और यूपी वालों की एक ऐसी छवि सी है बाहुबलियों वाली, अच्छा नहीं लगता है। बहुत ऐसी चीज़ें जो अच्छी नहीं लगती हैं, पर मेरे अकेले के नहीं अच्छे लगने से नहीं होंगी। सबको आना पड़ेगा, सबको मिलना पड़ेगा और कलेक्टिव।
कलेक्टिव।
और छोड़ के चले जाएंगे तो माँ बाप तो छूट गए। जो लोग यहाँ से जा चुके हैं वो शायद अब <clears throat> Diwali या छठ में आते होंगे। मैं जब भी आता हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं जब भी आता हूँ, मेरे गांव में घर नहीं है आज, वहाँ पे सब लोग बाहर जा चुके हैं, तो मैं भी आया, गांव गया बैठने की भी, क्योंकि वहाँ पे अब घास फूस इतना ज़्यादा हो चुका है, उसको साफ़ कराया, वहाँ बैठा और वहाँ जाके मैंने कुलदेवी से अपनी प्रार्थना की कि मेरे अंदर इतनी क्षमता हो कि मैं बनवा सकूँ और वहाँ पे जब मैं आऊँ तो एक दिन रह सकूँ, 2 दिन सुकून से रह सकूँ। और यकीन मानिए आप, वो सुकून मुझे कहीं नहीं मिलेगा। तो जितने लोग हैं, मैं आप सबसे यही कहूँगा कि यार आप कितने भी आगे बढ़ जाएं, बाहर अगर आप पैलेस भी बनाते हैं उसका फ़ायदा नहीं है, लेकिन अगर अपने गांव को छोड़ के बनाएंगे तो doesn't make any sense to me.
आजीवन एक्टिंग करते हुए देखेंगे कि कभी पॉलिटिक्स में भी kranti prakash jha को एंट्री करते हुए देखेगा?
देखिए, अगर साफ सुथरी राजनीति होगी तो पता नहीं शायद, लेकिन नहीं, बिल्कुल नहीं है साफ सुथरी राजनीति तो राजनीति है।
अंतिम सवाल, राजनीति तो ऐसी ही है, साफ सुथरी कहाँ है?
और मेरे ऐसा, मैं बड़ा भावुक आदमी हूँ, तो मेरे ऐसे भावुक इंसान को मुझे नहीं लगता कि पॉलिटिक्स में जाना चाहिए, क्योंकि उसमें चमड़ी बहुत मोटी होनी चाहिए आपकी। मैं किसी के कहने से शायद अफेक्टेड हो जाऊँ तो मुझे लगता नहीं है, पर मैं इतना ज़रूर चाहूँगा कि मैं लोगों की सेवा करता रहूँ, बिहार आता रहूँ और मैं एक ऐसी आवाज़ बन सकूँ जिससे लोग ये रिलेट कर सकें कि यार अपने घर का आदमी और ये ठीक ठाक बातें बोलते हैं, इसकी बात सुन सकते हैं, इतना ही। और राजनीति करने वाले राजनीति करें, लेकिन अपने विकास ज़रूर करें। भाई बड़ा दुख हो जाता है जब ऐसी बॉम्बे में देखते हूँ कि ऐसी छवि हम लोगों की बन जाती है। लोग अच्छे भी कहते हैं, ऐसा नहीं कि अच्छा नहीं कहते, लेकिन कहीं ना कहीं एक वो बात है जो शुरू हम लोगों से ही हुई है। हम लोग अपने घर में, मैं मराठी लोगों की बहुत इज्जत करता हूँ, मैं थोड़ी बात लंबी इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि वो बात बतानी ज़रूरी है।
जी।
मराठी लोग अपने कल्चर को प्रिजर्व करते हैं, उसको बिल्कुल बांध के रखते हैं, जोड़ के रखते हैं।
जी।
मराठी ही बोलते हैं, बंगाली लोग बंगाली ही बोलते हैं। ठीक है, हमारे यहाँ 5 भाषाएं हैं, ये तो अच्छी बात हो सकती है ना।
बिल्कुल।
ये तो आप अगर चाहें तो आप भाई पांचों को मिला के मुट्ठी बना दें, ताकत बन जाएगी। पर आज की डेट में मिथिलांचल में भी लोग मैथिली अपने बच्चों के साथ नहीं बोलते हैं। हमारे कुछ घर के लोग हैं जो अपने बच्चों के साथ नहीं बोलते। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि अरे मैथिली बोल के क्या होगा, क्या मिल जाएगा इसको इससे। लोग भोजपुरी नहीं बोलते हैं।
देखिए आप तक तो ठीक था, लेकिन आपके बाद अगर बाहर वाले ऐसा कभी नहीं करते, उनको गर्व होता है अपनी चीज़ों पे, तो इतना गर्व ज़रूर बना के रखें और अपने बच्चों को बताएं कि भाई गांव गांव होता है और गांव की भाषा हमारी मातृभाषा ऐसी होती है और हम ऐसे हैं। बाकी तुमको दुनिया में जितना उड़ना है उड़ जाओ, हर पंछी घर ही आता है, अपना घर पकड़ के रखो।
बात खत्म करते हैं। गांव जो है वो सिर्फ किसी जगह का नाम नहीं है। गांव जो है एक तरीके से मनोवैज्ञानिक स्पेस है कि आप लौट सकते हैं वहाँ, आपके पास लौटने का ऑप्शन है। आप कहते हैं कि वो लोग परेशान होकर के कहाँ जाते होंगे शहर से जिनके पास गांव नहीं होता। तो बातचीत यहीं ख़त्म करते हैं। फिल्म आ रही है इनकी
2 अक्टूबर को।
2 अक्टूबर को, अभी हालांकि धीरे धीरे एक महीना और है, सितंबर और अक्टूबर, मगर वो OTT जो है on the top, over the top, एक तरीके से इंटरनेट पर रिलीज हो रही है और उसमें आपको हो सकता है कि थोड़ा बहुत चंदा भी देना पड़े।
जी जी, हाँ हाँ, over the top, मतलब आप इसको चंदा कह लें उसको, या फिर आप किसी प्रोत्साहन कह लें उसको, चार सिंघाड़े खाने में अगर।
बिल्कुल, मतलब जाहिर तौर पर वो जो क्राउड सोर्सिंग का मॉडल है वो सारी चीज़ों को, और बिहार एक्सपेरिमेंट कर रहा है, आपको भी एक्सपेरिमेंट।
जी, और ये एक्सपेरिमेंट होना और चलना आप सबके सहयोग से बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर कोई इंसान चाहेगा भी, असमीज फिल्में अब इतनी अच्छी बनती हैं कि उसको National Award बनता है, तो कोई इंसान चाहेगा भी कि मैं भोजपुरी में बनाऊं, मैं दिखाऊं कहाँ, तो ऐसा प्लेटफॉर्म हम लोग तैयार करना चाहते हैं।
बिल्कुल
तो लोग आएंगे तो भाई बहुत अच्छा होगा, और लोगों से ये उम्मीद है कि आने चाहिए।
कलेक्टिव एफर्ट पर जिस पे बातचीत हो रही थी तो वही है। The Bihar mail के लिए बशार के साथ मैं विष्णु नारायण, बहुत धन्यवाद।